कुछ लोग कहते हैं कि कच्चा प्याज खाने से क्या होगा, कच्चा प्याज खाने के बाद तो मुंह से बदबू आती है, तो हम कच्चा प्याज क्यों खाएं। लेकिन मैं आज इस video में ऐसे बेनिफिट बताने वाला हूं आपको कच्चा प्याज के बारे में। आप ये फ़ायदे सुन के कच्चा प्याज खाने से रुक नहीं पाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ। कच्चे प्याज खाने से बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो फ़ायदे क्या हैं, इस video का आप लास्ट तक देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो आइए चलते हैं, video करते हैं शुरू। क्या आप कच्चा प्याज खाते हैं? कुछ लोग कच्चा प्याज इसलिए नहीं खाते हैं क्योंकि खाने के बाद मुंह से बदबू आती है, और कुछ लोग कच्चा प्याज इसलिए नहीं खाते हैं क्योंकि उन्हें फ़ायदे नहीं पता होते कच्चे प्याज के। लेकिन मैं इस video में ऐसे कुछ फ़ायदे बताने वाला हूं जिससे कि आप कच्चा प्याज खाने से रुक नहीं पाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं मैं। दोस्तों पहला फ़ायदा क्या है इसका, तो कब्ज से छुटकारा मिल जाता है। आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है, एसिडिटी है, जलन होती है, तो इन सब समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है, ख़त्म हो सकती हैं जड़ से। तो कच्चा प्याज खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। और तो दूसरी बात करें दोस्तों, ऐसी बीमारी जो कि सौ में से दस बीस परसेंट लोगों को हो जाती है दोस्तों, डायबिटीज़ और हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आज के ज़माने में बहुत देखने को मिल रही है। अगर आप कच्चा प्याज खाते हैं तो इसके चांसेस कम रहते हैं और ब्लड सर्कुलेशन ठीक से होता है तो बीमारी भी कम होती है, हार्ट अटैक की बीमारी नहीं होती है। और तीसरी बात करें दोस्तों, अगर कोई भी कीड़ा मकोड़ा काट ले और प्याज का रस लगाने से जलन और दर्द में राहत मिल जाती है। और नाक से खून आता हो तो इसके दो तीन बूंद डालने से नाक का खून रुक जाता है दोस्तों। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और दूसरे चौथे फ़ायदे की बात करें तो जैतून के तेल में प्याज का रस मिलाकर चेहरे पे लगाने से पिंपल यानी मुहासों में राहत मिल जाती है। प्याज खाने से समय समय से पहले आपको जो झुर्रियाँ आ जाती हैं फेस पे वो भी नहीं आती हैं। तो इतने सारे फ़ायदे हैं, आप खाने से नहीं रोक पाएंगे। और भी फ़ायदे हैं दोस्तों। आप पाँचवा नंबर की बात करें दोस्तों, इसमें अगर आपको एनीमिया की बीमारी हो गई है तो उसमें प्याज बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि प्याज में, कच्चा प्याज में सल्फ़र पाया जाता है। जब हम सब्जी में डाल के पका लेते तो उसमें सल्फ़र नहीं रहता है, लेकिन जब कच्चा प्याज खाते हैं तो उसमें सल्फ़र की मात्रा पाई जाती है, तो इससे एनीमिया की बीमारी नहीं होती है, आपको है तो वो ठीक हो जाएगी। जो कच्चा प्याज में सल्फ़र पाया जाता है वो ब्रेस्ट, फेफड़े और प्रोस्टेट कैंसर से बचाने के बहुत मदद करता है। पीरियड शुरू होने से पहले कच्चा प्याज खाने से बहुत फ़ायदा मिलता है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको सेक्सुअली प्रॉब्लम है तो कच्चा प्याज खाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। आप कच्चा प्याज ज़रूर खाएं, इसके बहुत सारे फ़ायदे।